हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल वैद्द स्री अरुड गुरू जी, आज मैं आपको दाद, खाद, खुजली, फोड़े, फुनसी, जो बाहरी रूप से हमारे सरीर में हो जाते हैं, उनको समाप्त करने के लिए, उनको ठीक करने के लिए, एक रामबार, घ खाद, खुजली से छुटकारा प्राप कर सकते हैं, आप बहु सारे दवाई या औशधी का परियोकर करके ठक गए हैं, जब आपको फिर भी दाद या खुजली समाप्त नहीं हो रहा है, तो इसके लिए कुछ नहीं करना है, सभी के घर में उप्योग होने वाले फिनायल, क कोई भी कमपनी का आप फिनायल एक ले लाएं, और उसे किसी पात्र में या सीसी में इस तरह से निकाल लें, थोड़ा आप ऐसे किसी भी पात्र में आप फिनायल को आप क्या करें, इस तरह से निकाल लें, और प्रभावित अंग जहां पर आपको खुजली या दाद है, ज और प्रभावित अंग में इस तरह से आप लगाईए यह एक तरह से जर्म कीलर होता है जो पिनायल होता है वो जर्म कीलर होता है किडे, मखोडे या अन्य तरह से जिवाडू, बिसाडू जो भी बैक्टेरिया, वायरस यह सब हैं उनको मारने में अदभूत सकती होता है आप बस दो-चार दिन इस तरह से एक दिन में चार-पांच बार इस फिनाईल का आप अपने दात, खात, खुजली या घाव हो गया है, वहाँ पर आप उपयोग करें, बस ये ध्यान देना है कि आप आँख और जैसे हमारे जो महत्पूर अंग हैं उन्हें बचा करके आप प करन्तु जितना जल्दी ये साप सफाई करके आपके खाच खुजली सही करेगा, वैसा आपको कोई और सधी, कोई दवा, कोई मलहम नहीं कर सकता है, वैसा उपयोग, वैसा इस तरह से आपको ये ठिक करने के लिए होगा, आप बस कुछ नहीं करना है, फिनाईल, फिनाईल आपके हर घर में उपयोग होता है, इसी फिनाईल का आपको उपयोग करना है, यदि ये वीडियो मेरा अच्छा लगा हो, तो आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें, तथा वेल आइकेन घंटी को दबा दें, जिससे मेरा वीडियो सबसे पहले आपको मिलता रहे, यदि आ आपके घर या आपके परिवार में किसी को अन्या जटिल एओम साध्या साध्यरोग हो गया है, तो हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करें, मैं उस रोग से संबंधित वीडियो जरूर बनाऊंगा, जिसका लाब आप निशुर्क रूप से ले सकेंगे, आप खुस रहें स्वस्त रहें इसी कामना के साथ, जै हिन, जै भारत